नवस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधी महतोपूर्ण जानकारी को लेकर के जिहां शरीर में दीखें ये लक्षन तो समझे कैलिशियम की कमी है समय रहते जान जाईए वरना बुढ़ापा एक खाट पर सिम जाता है हड्यों को और दातों की मजबूति के लिए केल केरी पोशक्तव है हर किसी को एक दीन भर में केल्ष्यम की एक निश्चित मातरा के जरूरत भी होती है एक स्वस्थ्त मनूश्यकू दीन भर में 1000-1200 मिलीग्राम कैल्सियम के अवस्षक्ता होती है वहीं गर्प shepherdlı मह देखी जा रही है हम बता रहे हैं कुछ लक्षन जिनसे आप जान पाएंगे कि आपके शरीर में केल्शियम की कमी है जिहां हड्यों में कमजोरी केल्शियम हड्यों के बनने में मदद करता है और इसकी कमी होने पर इसका पहला लक्षन हड्यों पर दिखाई देता है केल्शिय कमी से उम्र के साथ अच्टिोपोरिसिस का होने का खत्रा वी बढ़ जाता है इसकी कमी से खासतोर पर जंगों और पिंडलियों में असनिय दर्द होता है नाखूनों का कमजूर होना आपके नाखून भी एक तरह की हड्डियां ही होती हैं इन्हें भी बढ़ने और मजबूत होने के लिए केल्शियम की जरूरत होती है केल्शियम की कमी से नाखून कमजोर होने लगते हैं और आसानी से तूट जाते हैं शरीर में केलशियम की कमी होने पर नाखूनों पर सफेद निशान दिखने लगते हैं। दातों का कमजोर होना शरीर में मौजूद 99 प्रतिक्षत कैलशियम हड्यों और कैलशियम की कमी से दातों में दर्द और जंजना हट होने लगती है और दात कमजोर होकर तूटने लगते हैं छोटे बच्चों में कैलशियम की कमी से दात देर से निकलते हैं थकान, केल्शियम की कमी से हड्डियों और मांसपेशियों में दर्द रहने की वज़ा से शरीर पे थकान होने लगती है इस वज़ा से निंदना आना, डर लगना और तनाव जैसी समस्याएं होने लगती है महिलाओं में बच्चे के जन्म के बाद अक्सर केल्शियम की कमी हो जाती है और वे ठकान महसूस करने लगती है मासिक धर्म में अन्यमित्ता महिलाओं में केल्शियम की कमी की वजह से मासिक धर्म देर से और अन्यमित तोर पर होता है मासिक धर्म से पहले केलशियम की कमी के कारण ज़्यादा दर्ध होता है और खून भी ज़्यादा आता है केलशियम महिलाओं के गरभाशे और उवेरियन हर्मोन्स के विकार में मदद करता है जल्दी-जल्दी विमार पढ़ना केल्शियम रोग प्रतिरोधक शमता को बनाय रखने में महतोपून भूमिका निभाता है इसके अलावा ये श्वसंत तंत्र ठीक रखता है और आतों के संक्रमर को रोखता है केल्शियम की कमी होने पर व्यक्ति जल्दी जल्दी बिमार पढ़ने लगता है बालों का जहरना बालों के विकास में केल्श फिं महतोपून भूमिका होती है इसकी कमी से बाल जहरने लगते हैं और रूखे हो जाते हैं अगर आपको ऐसी समस्या है तो ये शरीर में केल्शियम की कमी का संकेथ हो सकता है बढ़ती हुई उम्र के साथ व्यक्ति का का खत्रा आमबात हो जाती है इसके अलावा ज्यादा मीठा खाने या उनहील्दी डैट होने के कारण भी शरीर में केल्षियम की कमी हो जाती है वहीं महिलाओं में गरभा वस्था के दौरान बेबी की बोन डेवल्पमेंट परोसेस के समय महिला नहीं शरीर में केलशियम का लेवल कम होने लगता है इसके साथ ही बच्चों को ब्रेश्ट फीड करने वाली माउं के शरीर में भी केलशियम की कमी हो सकती है आए इससे बचने के कुछ आसान और घरेलू उपाए हम आपको बताते हैं जो सिर्फ दो रुपए के खर्च पर आप प्र तरा की पूर्ती हो जाएगी जीरे का पानी रात भर दो गलास पानी में जीरा भिंगो कर रखें सुबह उस पानी को उबाले जब पानी आधा रह जाए तो उसे छान करके पिए आपको लाव होगा तील रोजाना दो चमच भूने हुए तील का सेवन करें स्वाद बदलने क लिए तील की चिक्की और लड़ो भी खा सकते हैं रागी हपते में कम से कम दो बार रागी से बनी हुई इडली दलिया या चीला खाएं इससे प्रयाप्त मात्रा में कैलिशियम आपको मिलेगा अंजीर और बादाम रात भर पानी में चार बादाम और दो अंजीर भिंगो क सुभा इने चबा करके खालें स्प्राउट्स नास्ते या शाम के समय हलकी भूख में एक बावल श्प्राउट्स खाएं निंबू पानी रोजाना शाम को एक ग्लास निंबू पानी पिएं दिन भर में कोई एक खटा फोल खाने से भी फायदा मिल सकता है सुयाबीन सब्ता हमें एक बार सोयाबीन की सबजी खाएं या खाने में सोयाबीन की मातरा बढ़ाएं सुबह की धूप रोजाना सुबह आठ बजे से पहले करीब 10 मिनट धूप में बिताएं आपको फायदा होगा जिहां दोस्तों तो यह वो कुछ जानकारी थी जिसके सहारे आप अपने शरी